Welcome friends, SSC exam preparation में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है ज्योमेट्री, जो कि एडवांस मैथ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके पहले हम इसके 7 वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, तो जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखा है वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखें। हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 48, जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया है। ये हमारा क्वेश्चन कर रहा है, एक वृत्त में जिसके केंद्र में O है और जिसकी त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, AB 8 centimetre लंबी जीवा है, यदि OM AB पर लंब है तो OM की लंबाई कितनी है। ये हमारा क्वेश्चन कर रहा है कि एक वृत्त है, यहाँ पे हमने एक वृत्त ड्रॉ किया, बोल रहा है इसके केंद्र में O है, इसके केंद्र में बोल रहा है कि O है, यानी कि इसका केंद्र बोल रहा है O है, और बोल रहा है उसकी त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, यानी त्रिज्या यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया 5 सेंटीमीटर। फिर बोल रहा है AB 8 centimetre लंबी जीवा है, तो यहाँ से हमने एक जीवा भी ड्रॉ कर दिया AB। बोल रहा है यदि OM जो है AB पर लंब है, यहाँ से हमने एक लंब भी ड्रॉ कर दिया, वो हो गया OM। तो बोल रहा है OM की लंबाई कितनी होगी, तो OM की लंबाई कितनी हो जाएगी, तो हमारा दे रखा है कि जीवा है हमारे कितना 8 सेंटीमीटर। तो अगर केंद्र से जीवा पर खींची गई रेखा लंब होती है, क्योंकि केंद्र से जीवा पर जो रेखा खींची जाती है वो लंब होती है, तो OM की लंबाई कितनी हो जाएगी। तो सबसे पहले हमारे because जीवा पे बोल रहा है कि OM AB पर लंब है, तो AM बराबर क्या हो जाएगा, तो AM बराबर होता है, अगर जीवा पर कोई लंब खींचा जाए तो उसके तो वो जो होते हैं उस जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कि AM बराबर AB/2, यानी कि AB का वैल्यू हमें मालूम है 8/2 यानी 4 सेंटीमीटर। फिर हम देख रहे हैं कि OM जो है AB पर लंब है, केंद्र से जीवा पर खींची गई रेखा लंब होती है, तो अगर OM AB पर लंब होगा तो यहाँ से ये हमारा एक राइट एंगल ड्रॉ कर दिया, और हमें AM की वैल्यू मालूम है तो हम OM की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। तो OM बराबर क्या हो जाएगा, तो OM बराबर होगा अंडर रूट, यहाँ से अगर ये राइट एंगल है तो ये हमारा क्या हो जाएगा अंडर रूट AO का होल स्क्वायर प्लस AM का होल स्क्वायर, यानी कि AO का वैल्यू हमें मालूम है 5, यानी कि 5 का होल स्क्वायर प्लस AM 4 का होल स्क्वायर, तो सॉरी यहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो ये हो गया 3 सेंटीमीटर, यानी कि option number A, option number A. तो इस क्वेश्चन में हमने किया क्या, कुछ भी नहीं। ये हमारा क्वेश्चन बोला था कि एक वृत्त है, इसके केंद्र O है, तो हमने यहाँ पे एक केंद्र भी ड्रॉ कर दिया O। फिर बोला था जिसकी त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, तो यहाँ से हमने एक त्रिज्या ड्रॉ किया 5 सेंटीमीटर। बोला AB 8 centimetre लंबी जो जीवा है, यहाँ से हमने एक जीवा ड्रॉ कर दिया 8 सेंटीमीटर। फिर बोलता है यदि OM AB पर लंब है, तो यहाँ से हमने लंब भी ड्रॉ कर दिया OM AB पर लंब। तो हमसे पूछा है OM की लंबाई कितनी होगी, तो OM की लंबाई निकालने के लिए सबसे पहले हमें AM की लंबाई मालूम होनी चाहिए। तो जीवा पे जो लंब खींचा जाता है वो जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कि AM बराबर AB/2 यानी 8/2 4 सेंटीमीटर। तो OM बराबर क्या हो जाएगा, तो because ये हमारा एक राइट एंगल ड्रॉ करता है, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारा बन रहा है O, ये M, ये A, यहाँ से एक राइट एंगल ड्रॉ कर रहा है, इसकी वैल्यू है 5 सेंटीमीटर, इसकी वैल्यू है 4 सेंटीमीटर। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल में OM बराबर क्या हो जाएगा, तो अंडर रूट OA का स्क्वायर माइनस AM का स्क्वायर यानी 5 स्क्वायर माइनस 4 का स्क्वायर यानी 3 centimetre, option number A. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर 49 जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया है। ये हमारा क्वेश्चन कर रहा है त्रिभुज ABC का एंगल A एक समकोण है, AD BC पर लंब है, यदि BC बराबर 14 सेंटीमीटर और BD बराबर 5 सेंटीमीटर तो AD का माप क्या होगा। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि एक ट्रायंगल है ABC जिसका कि एंगल A समकोण है, तो यहाँ से हमने एक समकोण ट्रायंगल ही ड्रॉ कर दिया, इसका नाम रख दिया A B and C because हमसे बोल रहा है एंगल A समकोण है। फिर बोल रहा है कि AD जो है BC पर लंब है, तो यहाँ से हमने एक लंब ड्रा कर दिया क्या, तो AD। फिर बोल रखा है कि BC बराबर 14 सेंटीमीटर, यहाँ से लेके यहाँ तक की लंबाई हमें दे रखी है 14 सेंटीमीटर, BD बराबर बोल रखा है 5 सेंटीमीटर, तो पूछा है AD का माप क्या होगा। तो हमें BC की वैल्यू मालूम है, BD की वैल्यू मालूम है, तो CD की वैल्यू निकाल सकते हैं 14 माइनस 5, DC बराबर क्या हो गया BC minus BD यानी 40 माइनस 5 यानी कि 9 सेंटीमीटर। फिर जैसा कि हमने आपको पिछले पार्ट में क्वेश्चन नंबर 44 में बताया था कि AD square बराबर होता है, सॉरी क्वेश्चन नंबर 44 नहीं, क्वेश्चन नंबर 47 में हमने आपको बताया था, पिछले पार्ट में क्वेश्चन नंबर 47 में हमने आपको बताया था AD square बराबर होता है BD into DC। समकोण त्रिभुज में AD square बराबर BD into DC होता है। अगर समकोण के सामने वाली भुजा पर एक लंब खींचा जाता है तो AD square बराबर होता है BD into DC। तो AD square बराबर अगर BD into DC होगा तो हमें AD की, हमें निकालना है किसकी वैल्यू, तो AD की वैल्यू, तो AD square बराबर BD की वैल्यू हमें मालूम है 5 इंटू BC की वैल्यू मालूम है, सॉरी BD into DC होता है और DC की वैल्यू हमें मालूम है 9, तो AD का वैल्यू क्या होगा, तो अंडर रूट 45 यानी कि 3√5 centimetre, option number B, option number B. तो इस क्वेश्चन में हमने किया क्या, कुछ भी नहीं। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा था कि त्रिभुज ABC का एंगल ए समकोण है, तो यहाँ पे हमने एक ट्रायंगल ड्रा किया ABC, बोल रहा है इसका एंगल ए समकोण है। फिर बोल रहा है AD BC पर लंब है, तो यहाँ से हमने एक लंब ड्रॉ कर दिया BC पे AD। फिर बोल रखा था BC बराबर 14 सेंटीमीटर, BD बराबर 5 सेंटीमीटर, तो AD का लंबाई क्या होगा, तो BC बराबर 14 है, BD बराबर 5 है, तो CD बराबर हो जाएगा 14 माइनस 5 यानी कि 9 सेंटीमीटर। फिर हम जानते हैं कि एक समकोण त्रिभुज में अगर समकोण के सामने वाली भुजा पर एक लंब हो तो AD square बराबर होता है BD into DC। तो AD square यानी AD square, AD की वैल्यू हमें मालूम निकालनी है, तो AD square बराबर BD यानी 5, DC यानी कि 9, यानी कि AD बराबर अंडर रूट 45 यानी 3√5 centimetre, option number B. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर 15 जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा है 6 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्तों के केंद्रों के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर है। वृत्त की उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी है? ये हमारा क्वेश्चन करा है कि एक 6 सेंटीमीटर, यहाँ से एक 6 सेंटीमीटर और एक 3 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त ड्रॉ कर दिया। ये हमारा क्वेश्चन बोला था कि एक 6 सेंटीमीटर और एक 3 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त है। इसके बोल रहा है केंद्रों के बीच की दूरी कितनी है, तो 15 सेंटीमीटर। इसके केंद्रों के बीच की दूरी है 15 सेंटीमीटर। एक केंद्र हमने माना O है, एक केंद्र है O1। उसके बाद बोल रहा है कि वृत्त की उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी होगी, तो यहाँ से हमने इसका एक उभयनिष्ठ तिर्यक रेखा वो कैसे खींची जाएगी, तो एक ऐसा तिर्यक रेखा जो दोनों वृत्त में हो, तो हमने यहाँ से एक उभयनिष्ठ तिर्यक रेखा खींच दी। हमसे उस तिर्यक रेखा की लंबाई पूछ रहा है और हमसे बता दे रखा है कि वृत्त किस पहले वृत्त की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर यानी कि यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू है 6 सेंटीमीटर। दूसरे वृत्त की त्रिज्या बोल रखा है 3 सेंटीमीटर, तो यहाँ से 3 सेंटीमीटर। फिर हम जानते हैं कि त्रिज्या जो है स्पर्श रेखा पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, तो यहाँ से ये 90 का कोण बनाएगी, यहाँ से ये 90 का कोण बनाएगी। हमने इसका नेम रख दिया ए, इसका नेम रखा बी। तो हमसे पूछ रहा है वृत्त की उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई, तो अगर उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई पूछी जाए तो उसकी लंबाई कितनी होती है, तो दोनों वृत्त के केंद्रों के बीच की दूरी यानी कि अंडर रूट दोनों वृत्त के केंद्र यानी कि 15 का होल स्क्वायर माइनस दोनों वृत्त के त्रिज्याओं का जोड़ यानी 6 + 3 माइनस 6 + 3 का होल स्क्वायर। इस तरह से इसका वैल्यू हमारा कितना आ गया, तो अंडर रूट 225 माइनस 9 का होल स्क्वायर यानी 21 यानी कि अंडर रूट 144 यानी 12 centimetre, option number B, option number B. तो इस क्वेश्चन में हमने किया क्या, कुछ भी नहीं। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा था कि एक 6 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर लंबी त्रिज्या वाला दो वृत्त है। यहाँ से हमने एक 6 सेंटीमीटर एक 3 सेंटीमीटर लंबी त्रिज्या का दो वृत्त बना दिया। बोला था इनके केंद्र के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर, हमने ये भी ड्रॉ कर दिया। फिर बोल रखा था कि वृत्त की उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी है, तो उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी होगी, तो हम यहाँ पे अगर इसका नाम डी रख दे तो यहाँ से हम इस तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई निकाल सकते हैं। तो हमें उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी हो जाएगी, तो अंडर रूट कि दोनों वृत्त के केंद्रों के बीच की दूरी यानी 15 का होल स्क्वायर माइनस दोनों वृत्त के त्रिज्याओं का जोड़ का होल स्क्वायर यानी 6 + 3 का होल स्क्वायर यानी 225 माइनस 81 यानी 144 अंडर रूट 144 12 यूनिट यानी कि ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 51 जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया है। ये हमारा क्वेश्चन करा है ABCD एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज है जिसकी भुजाएं AD और BC एक दूसरे के समांतर है। यदि एंगल ABC बराबर 75 डिग्री तो एंगल BCD का मान क्या होगा। ये हमारा क्वेश्चन बोला है कि ABCD जो एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज है, तो चक्रीय समलंब चतुर्भुज होता क्या है? इसके लिए सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि समलंब चतुर्भुज क्या होता है। तो समलंब चतुर्भुज वैसा चतुर्भुज होता है जिसकी कि केवल एक आमने सामने की भुजा पैरेलल होती है और दूसरी आमने सामने की भुजा पैरेलल नहीं होती है। तो यहाँ से हमने इसके अंदर एक समलंब चतुर्भुज ड्रॉ कर दिया। इस तरह से हम देख सकते हैं कि और बोल रखा है इसमें हमारा क्या कि AD और BC एक दूसरे के समांतर है, यानी ABCD। हम इसमें देख सकते हैं AD और BC समांतर है बट AB and CD नहीं है। फिर हमसे कह रहा है कि यदि एंगल ABC बराबर 75 डिग्री, ये वाला एंगल हमें दे रखा है 75, तो पूछ रहा है एंगल BCD का मान क्या होगा। तो हम जानते हैं कि चक्रीय कोई भी चतुर्भुज होता है उसके आमने सामने के कोण का योग 180 डिग्री होता है, यानी कि angle ABC plus angle ADC बराबर हो जाएगा 180। तो एंगल ABC का वैल्यू हमें मालूम है 75, तो एंगल ADC का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो एंगल ADC बराबर 180 माइनस 75 यानी कि 105 डिग्री। अब हमें एंगल D की वैल्यू मालूम है 105 डिग्री, हमसे पूछ रहा है एंगल C की वैल्यू क्या होगी। तो because AD और BC समांतर है तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से angle ADC plus angle DC बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। किस एंगल से, तो करस्पॉन्डिंग एंगल से। ADC का वैल्यू हमें मालूम है 105 प्लस एंगल DCB equal to 180, तो एंगल DCB बराबर क्या हो जाएगा, तो 180 माइनस 105 यानी कि 75 degree, option number A, option number A. तो इस क्वेश्चन में हमने किया क्या, कुछ भी नहीं। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा था कि ABCD एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज है जिसकी की भुजा AD और BC एक दूसरे के समांतर है। तो यहाँ पे हमने वही किया, एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज बनाया जिसकी कि AD और BC भुजा को समांतर रखा। फिर बोल रहा था एंगल ABC बराबर 75 है तो एंगल BCD का मान क्या होगा। तो हमने देखा कि ABC बराबर 75 है, तो हम जानते हैं कि किसी भी समलंब चतुर्भुज के आमने सामने का कोण का योग 180 होता है, यानी angle 1 ABC plus angle ADC equal to 180। यहाँ से हमने एंगल ADC का वैल्यू निकाला तो आया 105। फिर because AD parallel है BC के, तो करस्पॉन्डिंग एंगल से angle ADC plus angle DCB equal to 180, तो एंगल DCB equal हो गया 180 माइनस 105 यानी कि 75 degree, option number A. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर 52 जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया। ये हमारा क्वेश्चन करा ट्रायंगल ABC में कोण B और C के बाह्य कोण द्विभाजक O बिंदु पर मिलते हैं। यदि एंगल A equal to 70 degree है तो एंगल BOC का मान क्या होगा। ये हमारा क्वेश्चन बोला कि एक ट्रायंगल है, कौन सा ट्रायंगल है, तो ट्रायंगल है ABC। बोला इसके कोण और कोण B और कोण C के बाह्य कोण द्विभाजक O बिंदु पर काटते हैं, यानी कि इस तरह से ये हमारा O बिंदु पर काटता है। यहाँ से हम बात करें तो ये हमारा O बिंदु पर काटता है। तो और बोल रहा है यदि एंगल A equal to 70 degree, तो यहाँ पे हमने देखा एंगल A equal to 70 degree, तो एंगल BOC का मान क्या होगा। तो एक्सटर्नल बाह्य कोण समद्विभाजक से हमारा क्या होता है, बाह्य कोण समद्विभाजक अब बोल रहा है कि एंगल ABC में कोण B और C के बाह्य कोण समद्विभाजक O बिंदु पर मिलते हैं, तो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर से एंगल BOC बराबर क्या हो जाएगा, तो 90 माइनस एंगल A by 2। तो 90 माइनस एंगल A का वैल्यू हमें मालूम है 70 बाई 2, यानी कि 90 माइनस 35 55, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। तो ये हमारा किस तरह से हुआ, तो बाह्य कोण समद्विभाजक से angle BOC equal to 90 minus angle A by 2, यानी कि 90 माइनस 70 बाई 2, यानी 90 minus 35 55 degree, option number C. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। AB और AC एक वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं जिसमें O वृत्त का केंद्र है, A वृत्त के बाहर एक बिंदु है। AO रेखा जीवा BC को D पर काटती है, एंगल BOD का माप क्या होगा। ये हमारा क्वेश्चन बोला कि AB और AC जो है एक वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं। यहाँ पे हमने एक वृत्त ड्रॉ किया, बोल रहा है कि इसका दो स्पर्श रेखाएं हैं, इसका दो स्पर्श रेखा क्या बोल रहा है, तो AB और AC है। यहाँ पे B and C, AB और AC एक स्पर्श रेखा है, इसका केंद्र है O। बोल रहा है A वृत्त के बाहर एक बिंदु है, यहाँ पे हमने ड्रॉ किया तो A वृत्त के बाहर एक बिंदु है। AO रेखा जीवा BC को D पर काटती है। AO एक रेखा है जो कि जीवा BC को D पर कट कर रही है, जीवा BC को किस पर कट कर रही है, तो D पे। तो एंगल BDO बराबर क्या होगा, हमसे पूछ रहा है एंगल BDO बराबर क्या होगा, एंगल BDO का वैल्यू नहीं पूछ रहा है। तो ये हमारा कैसे निकलेगा, तो हम यहाँ पे जानते हैं कि BC जो है वृत्त की जीवा है, BC क्या है, तो वृत्त की जीवा है। तो हम जानते हैं कि O और OD BC पर लंब होगी, because जो जीवा होती है वो त्रिज्या पे लंब होती है। तो OD क्या होगी, BC पर लंब होगी। OD लंब होगी किस पे, तो BC पे। BD बराबर DC, क्योंकि BD बराबर DC होगा, because जो जीवा होती है उस पे अगर एक परपेंडिकुलर खींचा जाए, OD perpendicular है BC पे, तो अगर एक परपेंडिकुलर खींचा जाता है तो BD जीवा की दो बराबर भागों में काट बांटती है, तो एंगल BDO बराबर क्या हो जाएगा, तो 90 डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 54 जो कि आपको SSC CHSL 2015 में पूछा गया। ये हमारा क्वेश्चन करा है DE त्रिभुज ABC की भुजा AB और AC के क्रमशः मध्य बिंदु है। A से खींची गई एक रेखा H पर BC से और K पर DE से मिलती है, तो A के रेशियो KH क्या होगा। ये हमारा क्वेश्चन बोला कि एक ट्रायंगल है ABC, एक ट्रायंगल हमने यहाँ पे ड्रॉ किया, कौन सा ट्रायंगल, तो ABC। फिर बोल रहा है कि DE जो है ABC की भुजा AB और AC के क्रमशः मध्य बिंदु है, यानी कि यहाँ से D और E जो है AB और AC के मध्य बिंदु है। फिर A से खींची गई रेखा जो है H पर BC से और K पर DE से मिलती है, तो A के रेशियो KH क्या होगा, तो A के रेशियो KH क्या होगा, तो थेल्स प्रमेय से DE parallel BC हो जाएगा। किस प्रमेय से, तो थेल्स प्रमेय से, because कि DE जो है AB और AC को दो बराबर भाग, AB और AC को के मध्य बिंदु है DE, यानी कि BC parallel हो जाएगा DE, तो DE दो भागों में विभाजित हो जाएगा। BC अगर पैरेलल होगा DE के, तो यहाँ से एक रेखा खींचा जाता है तो वो इसे दो भागों में विभाजित कर देगा, यानी कि A के रेशियो KH क्या हो जाएगा, तो 1:1, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, कुछ भी नहीं। ये हमारा क्वेश्चन बोला था कि एक त्रिभुज है ABC जिसपे कि AB और AC एक भुजा है जिसपे DE जो है मध्य बिंदु है, A से एक रेखा खींची गई है H जो कि BC पर मिलती है और K DE पर मिलती है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं BC parallel DE है, तो थेल्स प्रमेय से हो गया BC parallel DE, तो पैरेलल भी है और ये जो है हमारा DE जो है BC का AB और AC का मध्य बिंदु है D और E, तो ये जो AH एक रेखा खींची गई वो भी इसे दो बराबर भागों में बांटेगी, यानी कि A के रेशियो KH जो होगा 1:1 होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो आज के लिए बस इतना है। ये हमारे 500 क्वेश्चंस की सीट होगी। आगे के क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहे। Then bye and take care.